नमस्ते, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में बेसिकली हम एनालाइज करेंगे हुडको के बारे में, Housing Urban and Development Corporation stock का एनालिसिस करेंगे, टेक्निकल सॉरी Fundamental Analysis करेंगे, समझेंगे कंपनी का क्या हालत है। और ये बेसिकली मैं स्क्रीनर से बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं तो वहाँ से मैं uh, कुछ ऑप्शंस को सिलेक्ट करके यहाँ पे चूज़ करता हूँ। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो क्वेश्चन क्वेरी अगर आप आपका होगा तो डेफिनेटली मुझे बताइएगा, एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपको ये कंटेंट पसंद आता है। कोई भी फीडबैक होगा, किस तरीके का स्टॉक, मतलब कौन सा स्टॉक आप देखना चाहते हैं जिसका आपका एनालिसिस करने से आपको फ़ायदा होगा, definitely let me know. Because ये सारे जो मैं वीडियोस बनाता हूँ ये मैं खुद के लिए करता हूँ। मैं I go through different different companies, मैं खुद भी सीखता हूँ और ख़ुद भी फिगर आउट करता हूँ कि कौन सा कंपनी सही होगा। फंडामेंटल एनालिसिस करता हूँ, उसके बाद एनुअल चार्ट्स पढ़ने के बाद उसका टेक्निकल एनालिसिस समझने की कोशिश करता हूँ कि अभी किस स्टेज में है, आर एस आई सब कुछ देखने के बाद फिर उसमें फर्दर हम लोग इन्वेस्ट करने की कोशिश करते हैं या सम, एक प्रिपरेशन लेते हैं कि लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म उस माइंडसेट को लेके हम उस स्टॉक के अंदर एंट्री एंट्री करते हैं। तो सबसे पहले अभी हम चले जाएंगे इसके बीएसई के वेबसाइट में। बीएसई में अगर हम ओपन अप करते हैं तो हमें देखने को मिलेगा, BSE is a very good website. यहाँ पे बहुत सारे आपको देखने को मिलेंगे, बहुत सारे वेबसाइट्स है, वो कहेंगे कि हमारा ये लो वो लो। आपको वो सब करने की ज़रूरत नहीं है। आप बेसिक, अगर आपका जो ब्रोकर है, अगर आप ज़ेरोधा यूज़ करते हैं, ज़ेरोधा में आप टेक्निकल एनालिसिस कर सकते हो और यहाँ पे आप फंडामेंटल एनालिसिस कर सकते हो, सब कुछ मिल जाता है। सो, मतलब ठीक है, आप कन्वीनियंस के लिए कर सकते हैं, बट यहाँ पे भी आपको सारा चीज़ जो है वो देखने को मिल जाता है। सो, यहाँ पे uh, सारे डिटेल जो है मेनली मैं यहाँ पे देखता हूँ कि आर एस आई क्या है, K S T M S C D मैं चेक करूँगा और यहाँ पे नेगेटिव यहाँ पे दिखा रहा है, क्यों दिखा रहा है वो हम समझने की कोशिश करेंगे। uh, तीन साल में माइनस ट्वेंटी वन परसेंट, एक महीने में फाइव परसेंट, सो उतना ग्रोथ नहीं है। ये तीन साल पाँच साल पहले ये नॉट अवेलेबल था, so most probably it was listed before five years. अगर इसमें कोई बल्क डील नहीं हुआ, ब्लॉक डील नहीं हुआ, बल्क डील मतलब ब्लॉक डील, ब्लॉक मतलब एक फ्यू लैक्स, हंड्रेड थाउजेंड्स, और बल्क मतलब टेन थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड अगर आप परचेज करते हैं। होल टारगेट यहाँ पे दिखा रहे हैं, ओके फाइन, ठीक है। परफॉर्मेंस इसका सही है, ओके। चलिए अभी नीचे अभी आ, नीचे आते जाते हैं, यहाँ पे देखने को समझ में आएगा कि बेसिकली हुडको जो है इट्स अ गवर्नमेंट, ये गवर्नमेंट का है, Housing Urban Development Corporation of India, primarily engaged in financing. Basically इनका काम होता है फाइनेंस करना। सो यहाँ पे अगर आप डेट देखते हैं fifty eight thousand crore, that means that ये डेट प्रोवाइड करता है और डेट से इसका इंटरेस्ट आता है। सारी चीज़ें हम जो यहाँ पे चेक करेंगे। मेन uh, यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको देखना पड़ेगा कि कितना एन पी ए है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट क्या है नहीं है, वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो, जब भी आप बैंकिंग सेक्टर में आते हैं या फाइनेंसिंग सेक्टर में आते हैं तो आपको ये देख के थोड़ा डर लगेगा, but this is where they make money. और जितना ज़्यादा लोन देंगे और जितना कम इनका एन पी ए होगा उतना ही बेटर इनका इनकम होगा। एंड उसी जगह पे और ये उनको कहेंगे कि हमारा इतना जो है, हम इतना करोड़ का जो लोन है उसको सर्विस करते हैं, लोन सर्विसिंग जिसको हम बोलते हैं।
So that's a positive thing. यहाँ पे टेक्निकल ट्रेंड्स जो है यहाँ पे सब कुछ बोल रहे हैं कि बेरिश है, बेरिश है, आरएसआई का कोई सिग्नल नहीं है। आरएसआई अगर हम यहाँ पे चलिए देखते हैं, आरएसआई देखने की कोशिश करते हैं। तो ये बेसिकली मैं थोड़ा सा टेक्निकल एनालिसिस कर रहा हूँ, बट जस्ट मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आरएसआई देखने से आपको पता चल जाता है। आरएसआई यहाँ पे देखिए आपका ऊपर राइट नाउ इस जगह पे, ओके, तो अगर आप यहाँ पे नीचे आरएसआई अगर आप देख पा रहे हैं तो आरएसआई का मतलब होता है कि रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। तो बेसिकली यहाँ पे आपको फिगर आउट हो जाए कि ये ओवरबॉट स्टॉक है या अंडरबॉट है। ओवरबॉट मतलब कि वैल्यू इसका बढ़ेगा और ओवरबॉट के टाइम इसका वैल्यू गिर, गिर सकता है, एंटिसिपेशन होता है। आरएसआई का मतलब होता है कि अभी ये पंप एंड डंप का बेसिकली सिंपल फंड है। तो यहाँ पे ऐसे देख पा रहे हैं कि आरएसआई का रेंज होता है जीरो टू हंड्रेड। तो आ, मतलब मैं कंसिडर करता हूँ सेवेंटी आप एट्टी आप जितने भी होते हैं वो ओवरबॉट जोन में है, तो उसमें परचेज़ नहीं करना है अगर आप शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म जो भी है। और आपको परचेज़ करना चाहिए जहाँ पे आरएसआई इंडेक्स जो है which is near about thirty forty, जितना नीचे होगा उतना अच्छा है। तो यहाँ पे सब देख पा रहे हैं कि ओवरबॉट जोन में जब भी आपका आता है तो यहाँ पे आपका पंप होता है, फिर उसके बाद आस्ते आस्ते नीचे गिरता है। तो ये आपको एक मोटा मोटी आरएसआई देखने से ये जैसे देख पाएंगे यहाँ पे ये हाई हाइट पे था, ठीक है, और यहाँ पे आपका आरएसआई जो है वो एकदम टॉप में है, फिर फिर से नीचे गिरा है। सो, ये बेसिकली इमिटेट करता है। आरएसआई देखने से आपको पता चल जाएगा कि ओवरबॉट जोन में है या अंडरबॉट जोन में है। सो, अभी जो है looks like it is going to reach its overbought zone. तो कुछ दिन पहले ये अंडरबॉट जोन में था, फिर अब मतलब अप्स एंड डाउन आपको पता चल रहा है। सो ये साइडवेज मूवमेंट कर रहा है। सो ये एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग होता है टेक्निकल एनालिसिस का, बट यहाँ पे मैं टेक्निकल एनालिसिस नहीं कर रहा हूँ, मैं फंडामेंटल एनालिसिस कर रहा हूँ। बट यहाँ पे कि आरएसआई देखने से ही मेरे को इंस्टेंटली पता चल जाता है कि अभी वो किस जगह पे है। और यहाँ पे हम फर्दर देखेंगे कि इसका इंट्रिंसिक वैल्यू क्या, ये ओवरबॉट ओवर वैल्यूड है, अंडर वैल्यूड है, वो भी फिगर आउट कर लेंगे। So it's basically very simple, थोड़ा एक आइडिया मिल जाता है, पर इसके बाद भी आपको स्टडी करना पड़ता है। यहाँ पे ऐसा नहीं कि मैंने थोड़ा बता दिया हो गया खरीद लेना है, इट्स नॉट लाइक दैट. थोड़ा सा अगर आपको लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म जो भी करेंगे थोड़ा सा आपको स्टडी करना पड़ेगा। एंड uh, सबसे बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है कि पीएसयू में they are not very well managed. तो यहाँ पे जैसे देख पा रहे हैं कि वैल्यूएशन यहाँ पे दिखा रहा है बहुत ही uh, कम है, it's not very expensive and price is negative, it valuation looks very good. Financial trends are not very good, profit after tax has fallen 50%, okay fine. Net sales is the lowest, debt to equity ratio is very good. So that's price movement जो देख पा रहे हैं, प्राइस मूवमेंट नेगेटिव की तरफ ही चल रहा है। ओके, सो यहाँ पे जैसे मैंने बताया कि बहुत सारे बीएसई के वेबसाइट में जाने से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। प्रॉफिट जो है बहुत गिरा है, तो वो हम चार्ट में ही देख लेंगे, चार्ट से मतलब स्क्रीनर में देखने से मोटा मोटी पढ़ के हमको आइडिया आ जाएगा। बट यहाँ पे एक ओवरव्यू आपको मिल जाता है कि what is working what is not working. So ऐसा नहीं है कि नेगेटिव होने से आपको ख़रीदना नहीं है, आपको यहाँ पे मेन देखना होगा। मैं लॉन्ग टर्म के बारे में सोचता हूँ, at least minimum of six to you know six month should be the minimum for me. फिर उसके बाद जितना लॉन्ग आप उसको होल्ड करना चाहते हैं, अगर कंपनी अच्छा है, उसका शेयर होल्डिंग अच्छा है, उसका मैनेजमेंट अच्छा है, तो कोई इशू नहीं होता है। उसका फाइनेंशियल एनुअल रिपोर्ट अगर आप पढ़ेंगे तो आपको एक फिगर आउट हो जाता है।
So that's not an issue. And फिर हम स्क्रीनर में जाके चेक करेंगे क्या हो रहा है नहीं हो रहा है। जैसे देख पा रहे हैं इस वेबसाइट में आपको सारा डिटेल्स मिल जाता है, लाइक आप बिना स्क्रीनर देख के भी आप कर सकेंगे, पूरा ए टू जेड आपको सारा डिटेल्स मिल जाता है। So which is really nice. But यहाँ पे इतना मैं कंज्यूम नहीं करूँगा डेटा, क्योंकि यहाँ पे मेरे को टाइम भी बचाना है, because मेरा टारगेट होता है कि within fifteen to twenty minutes मेरा एक स्टॉक का एनालिसिस हो जाना चाहिए। So then I will go back to go back to screener. So अभी uh, इसके अबाउट में अगर हम चेक करते हैं तो हमें फिगर आउट हो जाएगा कि इट्स बेसिकली इसका इन इन इनकम जो होता है, okay, net N P A is one percent which is good, gross N P A is five percent, public financing it's दो स्टेट में सबसे ज़्यादा है, तेलंगाना, आंध्रा। ओके, तो ये पब्लिक सेक्टर को ही ज़्यादातर नाइन्टी सेवन परसेंट लोन देता है, three percent is private sector. कौन किस किस को लोन देते हैं? Okay okay okay, the government of India hold six eighty one percent, ठीक है। सो, जैसे मैंने कहा कि क्या है नहीं है, तो चलिए अभी देख लेते हैं कि fifty D M A two hundred D M A के साथ क्या मूवमेंट हो रहा है। दस साल का अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे हैवी ट्रेडिंग हुआ था, जैसे आप देख पा रहे हैं, बाप रे बहुत ज़्यादा हैवी ट्रेडिंग हुआ था। यहाँ पे डिलीवरी भी जैसे देख पा रहे हैं एटीन परसेंट है, दो हज़ार सत्रह में हैवी ट्रेडिंग हुआ था। तो आर एस आई देखने से आपको मोटा मोटी पता चल जाता है कि ओवर बॉट जोन में है या अंडर बॉट जोन में है। सो डी एम ए के हिसाब से अभी जो है ये अंडर वैल्यूड है, डी एम ए के हिसाब से जो है ये अंडर वैल्यूड है। अभी ये ऊपर की तरफ प्राइस मूवमेंट कर रहा है, जैसे मैंने आपका यहाँ पे दिखाया था, ये स्लोली ऊपर की तरफ प्राइस प्राइस मूवमेंट करेगा, फिर कुछ दिन बाद आपका नीचे ओवरबॉट जोन में जाने के बाद वो नीचे की तरफ आएगा। वही चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि right now it is moving towards up, ये ऊपर की तरफ मूवमेंट कर रहा है, ऊपर की तरफ मूवमेंट कर रहा है। ऊपर की तरफ मूवमेंट करने के बाद जब वो ओवरबॉट जोन में जाएगा फिर मतलब आस्ते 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 ऊपर जाता है if the company's health is very good और वेरी नाइस। सो ये एक हो जाता है। दस साल में अगर हम देखें तो 50 D M A two hundred D M A के नीचे है, so looks like under under bought. अगर आप उसको शॉर्ट टर्म करना चाहते हैं तो you can definitely consider this. 50 D M A is thirty six, two hundred D M A is forty, but current price of the stock is how much? It it is thirty five, so looks like under valued. So next चलिए देखते हैं पी रेशियो जो है, मीडियन पी कितना है, मीडियन पी के नीचे है, so looks like under valued, looks like under valued. और वहाँ पे आपको दिखाई रहा था कि अंडर वैल्यूड ही है, राइट। uh, अगर यहाँ पे इसके वेबसाइट में आते हैं, it's very attractive, under valued दिखा रहा है। सो uh, जैसे मैंने कहा है कि ये सारे जो है एनालिसिस इनको इन्होंने करके रखा हुआ है। आपको क्या करना है कि समझना है, अंडरस्टैंड करना है। यहाँ पे technical analysis, fundamental analysis, industrial, बहुत सारे एनालिसिस होते हैं, बट यहाँ पे आपको बुलिश होना पड़ेगा, whether you understand the business, whether you understand whether this industry is going to go forward. तो वो एंटिसिपेशन लेके सिर्फ कंपनी के ऊपर बुलिश होने से नहीं होगा, आपको इंडस्ट्री के ऊपर बुलिश होना पड़ेगा, आपके इकोनॉमी के ऊपर बुलिश होना पड़ेगा, सब कुछ को ओवरव्यू लेके चलना पड़ेगा। एक कंपनी जो है वो मतलब इट्स वेरी रेयर कि एक कंपनी बहुत अच्छा रिटर्न दे रही है। मतलब अगर पूरा इंडस्ट्री डूबा हुआ है, सिर्फ एक कंपनी अच्छा रिटर्न दे रही है तो there might be some manipulation. So just make sure that you are understanding how the industry is working. So मैंने ये चार्ट नहीं पढ़ा था, सो डेटा नहीं पढ़ा था, so let me go through that. Market cap is seven thousand, so this is a mid cap company. Stock P is four point seven six, industry P कितना है पच्चीस, so it is very low. R O C is nine point four five, that is okay. Operating margin is very good, obviously loan में तो ऑपरेटिंग मार्जिन ज़्यादा ही होता है, हंड्रेड परसेंट होना चाहिए था, नाइन्टी फाइव परसेंट कहाँ मतलब छः पाँच परसेंट कहाँ जा रहा है वो देखना पड़ेगा। तीन महीने में रिटर्न कम है, अब एक साल में रिटर्न कम है। Uh, current price is this, book value is this, so it is right now trading under its book value. So this as per the company's uh, मतलब जो बुक वैल्यू का मतलब होता है कि कंपनी के अनुसार एक स्टॉक का वैल्यू कितना होना चाहिए, दैट इज सिक्सटी एट। अभी इसका करंट प्राइस है thirty five, so it is definitely under valued. So पाँच साल में सेल्स कितना ग्रोथ हुआ है, R O C is this, enterprise value is sixty four crore, sixty four thousand crore. और हाइज एंड लोज अगर हम देखते हैं तो it is near about hovering near the low low end of the this thing. Promoter holding is eighty two percent which is very very good. तो अभी तो हमने पता चल गया कि अंडर वैल्यूड है, तो what is working it's fine, ये सब देख अभी हम नहीं देखेंगे, बाद में देखेंगे। सो बैलेंस शीट अगर हम देखते हैं तो कंसोलिडेटेड हम देखेंगे तो कंसोलिडेटेड में क्या होगा, आपको हर एक साल का देखने को मिलेगा। स्टैंड अलोन में क्या होगा आपको कंसोलिडेटेड, तो शेयर कैपिटल जो है, share capital is this two thousand crore, two thousand two, okay. Equity is this, reserves have gone up which is good, borrowings have gone up, मतलब इन्होंने बहुत ज़्यादा लोन देना शुरू कर दिया which is fine. Other liabilities क्या है इनका, कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस, ये हमें देखना पड़ेगा कि ये तो ट्रेडिंग कंपनी है, इनका कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस क्या होता है, सी डब्ल्यू आई पी जिसको कहते हैं, कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस, क्योंकि इन्वेस्टमेंट कंपनी है इसका तो सब सी डब्ल्यू आई पी होना नहीं चाहिए, होने से भी बहुत कम होना चाहिए। फिक्स्ड एसेट्स क्या क्या है चलिए देख लेते हैं। फिक्स्ड एसेट्स में लैंड है और इंटेंजिबल एसेट्स, ओके बिल्डिंग था पहले उन्होंने सेल आउट कर दिया, लैंड उन्होंने अच्छा मतलब मोटा मोटी है, इक्विपमेंट्स ओके इक्विपमेंट्स देखना पड़ेगा क्या है, accumulated depreciation is okay. Other assets में क्या आता है, कैश इक्विवेलेंट मतलब हाथ में इनका पाँच सौ मतलब चौदह सौ करोड़ था, फिर पाँच सौ सत्तर करोड़ से ये पाँच सौ नियर अबाउट नौ सौ करोड़ कहाँ गया, ये हमें देखना पड़ेगा, नौ सौ करोड़ कहाँ पे वैनिश हो गया। कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ दो हज़ार करोड़, मतलब ये पूरा लॉस खा रहा था, चौबीस हज़ार करोड़ लॉस खा रहा है, ठीक है। And net cash flow is thousand crore, financing activity okay fine, okay okay okay, loss नहीं खा रहा है, मैं क्या बोल रहा हूँ, मतलब they are giving out loans right. Return on equity is okay. Promoters कौन है, President of India, President of India. Do you know the richest person in India is the President of India, because President of India के माध्यम से ही जो है uh, हमारी गवर्नमेंट जो है होल्डिंग करती है।
एफ आई आई जो है उन्होंने मतलब जो अपना होल्डिंग है मोटा मोटी ठीक रखा है, बट डी आई आई ने बहुत अच्छा इसका होल्डिंग बढ़ाया है जून में, मतलब लास्ट दो तीन क्वार्टर में इन्होंने बहुत अच्छा होल्डिंग बढ़ा दिया है। पब्लिक में कौन कौन है, पब्लिक ने भी अपना होल्डिंग बढ़ाया है। सो यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि right now you know it is undervalued but it is losing value. मतलब हमें यहाँ पे ये चेक करना पड़ेगा। Looks fine, looks fine, it's a stable triple A, triple A, triple A, A plus one. So it is a very stable stock and it looks like a very stable stock because it is owned by the government. And ये अगर आप उसको कंपनी के बारे में और भी रिसर्च करके समझना चाहते हैं तो ये डेफिनेटली पढ़िए। आपका जो क्रेडिट रेटिंग होता है वहाँ पे प्लस माइनस कहाँ पे फेल करेगा, कहाँ पे क्या करेगा, डिक्लाइन कहाँ पे हो रहा है, क्रेडिट स्ट्रेंथ कहाँ पे है एंड क्रेडिट चैलेंजेस कहाँ पे, सारा चीज़ आपको देखने को मिल जाता है कि यहाँ पे ये बताएंगे कि इसका जो है ये गवर्नमेंट गवर्नमेंट को ही इसको देता है और ये तेलंगाना आंध्र प्रदेश में ही इसका मैक्सिमम है, that is the biggest problem. और डाइवर्सिफाई नहीं कर पा रहा है, moderation in business for consecutive. So ये अगर आप फर्दर स्टडी करेंगे तो आपको फिगर आउट हो जाएगा if you are interested in that stock. So मेरा जो ओवरव्यू है, I think we are already we have done the you know financial year. अगर आप एनुअल रिपोर्ट पढ़ना चाहते हैं तो मैं भी आपको एक वीडियो बना के दे सकता हूँ, अगर आप चाहते हैं तो बता बता सक, मैं आपको बता सकता हूँ कि एनुअल रिपोर्ट कैसे पढ़ना है, कौन कौन सी चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देना है ताकि उनका फ्यूचर प्लान्स क्या है, किस तरीके से वो अपने को ग्रो करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं, वो एटलीस्ट आपको पता चल जाएगा। एंड uh, यहाँ पे देख रहे हैं साढ़े तीन सौ पेज का है, बट साढ़े तीन सौ पेज यहाँ पे अगर आपका धैर्य नहीं है so you need to build up that patience. But three forty five pages नहीं, यहाँ पे कुछ मेन इंपॉर्टेंट आपको चीज़ें पढ़नी पड़ती है, उसके बाद अगर वो इंटरेस्टिंग लगे तो फर्दर आप उसको और डिटेल्स में जा सकते हैं। So that's about it, and I think it's a good company. Uh, right now it is very it, it is quite undervalued क्योंकि बुक वैल्यू के हिसाब से और 50 DMA, uh, 200 DMA के हिसाब से, पीई रेशियो के हिसाब से, इवन जो चार्ट है उसके हिसाब से भी मोटा मोटी ये uh, मतलब ओवरबॉट जोन में जा रहा है। बट अगर आप परचेज करना चाहते हैं शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म के लिए तो you can consider this. I am not doing any complete technical analysis, this is purely fundamental analysis. But मेरा मेन कंसर्न होता है पीएसयू के साथ क्योंकि these PSUs are mostly badly managed और वहाँ पे करप्शन बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि बाबू लोग चलाते हैं, they are not run by private individuals, private companies जहाँ पे मेन मोटिव होता है प्रॉफिट, इनका होता है कि अपना सरकारी नौकरी बचाओ। So that is a very big concern, but there are very good companies which are owned by in government of India and which are PSUs. So that's about it, and thank you for watching this video. कोई क्वेश्चन और क्वेरी अगर होगा तो डेफिनेटली मुझे बताइएगा। Thank you and stay safe and keep investing.